हिप्पो पानी में बार बार इसलिए जाते हैं क्योंकि उनकी स्किन बहुती सेंसिटिव होती है जो की बाहर की गर्मी को सहन नहीं कर पाती और भले ही हिप्पो का शरीर देखने में काफी बढ़ा लगता हो लेकिन ये बहुती कम खाना खाते हैं ये अपने शरीर के वजन का एक से देड़ परसेंट ही खाते हैं क्या आपको पता है कि आर्गस पिकाओ के कैसा मोर है जो अपने पंखों को आगे की तरफ फैलाता है मैंटे से कैसा जीव है जो अपने शिकार को जिन्दा ही खाना शुरू कर देता है मगर मच कभी भी एक एडल्ट हिपो को नहीं हरा सकते इसलिए वो उनके बच्चों को मार कर खा जाते हैं टीना मोह नाम का ये पक्षी काफी कलरफुल अंडे देता है डॉल्फिन एक दिन में 30 पाउंड तक मचली खा सकती है वैसे क्या आप आर्मी में जाना चाहेंगे कमेंट करके जरूर बताना